Hello friends, welcome back to Prabha law classes. आज हम कंपनी लॉ का एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जिसे share कहते हैं, यानी कि अंश। Share होता क्या है? Share आपका जो कंपनी होती है, कंपनी की कैपिटल, ठीक है, कंपनी की कैपिटल जो होती है आपकी, उसके क्या होते हैं, स्मॉल इक्वल यूनिट्स होती हैं उसकी। मान लीजिए ये आपकी कंपनी की कैपिटल है टोटल, ठीक है। तो अब हमने क्या किया है, इस कैपिटल के क्या कर दिए हैं, छोटे छोटे स्मॉल स्मॉल यूनिट कर दिए हैं, छोटे छोटे पार्ट्स कर दिए हैं। तो अब ये छोटे छोटे जो पार्ट्स किए हैं हमने इस कैपिटल के, इसमें से ये हर पार्ट्स क्या कहलाएगा, इसकी यूनिट, Share. तो ये जो आपकी यूनिट है, हर एक पार्ट, ये जो यूनिट है आपकी, यही कही जाती है Share की। दूसरी चीज क्या कि इक्वल, इन्होंने कहा वर्ड यूज किया है, इक्वल यूनिट होनी चाहिए। अब जो ये Share है, अब ये Share है, इसका एक प्राइस फिक्स किया जाएगा। मान लीजिए कि टेन रुपीज इसका Share का प्राइस है, तो ऐसा नहीं है कि इस Share का प्राइस आपने टेन रुपीज रख दिया है और इस Share का प्राइस आप क्या कर रहे हो, ये आप रख रहे हो ट्वेंटी रुपीज का, तो ऐसा नहीं है। आगे क्या कह रहा है कि जो Share होता है वो परसेंटेज होती है ओनरशिप की, किसमें, कंपनी में। किसी कंपनी के जितने आप Share परचेज करेंगे उतने ही आप उस कंपनी के उसी परसेंट के हिसाब से ओनर कहलाएँगे। इन्वेस्टर हु होल्ड Share, अब जो भी इन्वेस्टर्स होते हैं, जो जो कंपनी के Share परचेज करते हैं किसी कंपनी के, वो क्या कहलाए जाते हैं, Share होल्डर। अब बात आती है types of share. Share तो हमने देख लिया कि Share क्या होता है, लेकिन अब बात आ रही है कि आप किसी कंपनी के कौन से Share खरीदना चाहेंगे, Equity Share खरीदना चाहेंगे या फिर प्रेफरेंशियल Share खरीदना चाहेंगे। जो प्रेफरेंशियल Share है उसको भी चार कैटेगरी में कैटेगराइज किया गया है, इसको हम आगे डिटेल में देखेंगे। पहले हम देख लेते हैं कि Equity Share और प्रेफरेंशियल Share होते क्या हैं। देखिए प्रेफरेंशियल Share, जैसे कि आपका नाम से ही आपको थोड़ा आइडिया लगाना है, प्रीफरेंस, प्रीफरेंस यानी कि क्या मिल रही है, प्रेफरेंस मिल रही है। अब हम आगे चलते हैं। ये कहता है कि वो Share जो कि कैरी करते हैं, क्या कैरी करते हैं, प्रेफरेंशियल राइट, यानी कि कुछ स्पेशल राइट्स कैरी करते हैं, are preferential share. It has preferential right to receive the dividend. अब ये जो आपका प्रेफरेंशियल राइट है वो क्या राइट है कि उनको ये होता है कि उन्हें डिविडेंड रिसीव करने का राइट होता है। डिविडेंड यानी कि जो कंपनी के लाभांश होते हैं उनको।
अब जो ये कह रहा है कि अब लाभांश तो मिल रहे हैं, तो इसका मतलब ये होता है इक्विटी शेयर वालों को भी डिविडेंड मिलता है, प्रेफरेंशियल शेयर वालों को भी ये डिविडेंड मिलता है, लाभांश दोनों को मिलता है। लेकिन प्रेफरेंशियल शेयर वालों को क्या है कि will firstly make payment to the person holding preferential share at a fix rate और एनी अमाउंट is fixed. सबसे पहले जो डिविडेंड का पेमेंट किया जाता है वो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स को किया जाता है, उसके बाद आपका इक्विटी शेयर होल्डर्स को डिविडेंड प्रोवाइड कराया जाता है। डिविडेंड यानी कि लाभांश, यानी कि कंपनी को जो भी प्रॉफिट होता है वो एज अ डिविडेंड अपने शेयर होल्डर्स को प्रोवाइड कराती है। ठीक है, अब हमने यहाँ पे देख लिया कि पहले पेमेंट किसे किया जाएगा, प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स को। दूसरी चीज क्या है कि इनका जो श-, जो आपका रेट है वो फिक्स होता है और अमाउंट जो होता है वो फिक्स होता है। किस चीज का, डिविडेंड का, कि उन्हें किस रेट पे डिविडेंड प्रोवाइड कराया जाएगा और, अ, उस रेट पर कितना अमाउंट उन्हें पे मतलब प्रोवाइड कराया जाएगा एज ए डिविडेंड, वो आपका फिक्स्ड होता है। ठीक है, अब चाहे कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, उनका रेट फिक्स है, उनका अमाउंट फिक्स है, कंपनी उन्हें देगी। They receive dividend before equity share, जैसे हमने अभी आपको बताया ही था। नेक्स्ट हमारा आता है Equity Shares. अब Equity Shares क्या होते हैं? अदर देन प्रेफरेंशियल शेयर्स, यानी कि जो प्रेफरेंशियल शेयर से अदर होते हैं। These are most common classes of share that issue and carry maximum risk and rewards. Maximum risk and rewards की क्यों ब-, बात आई है यहाँ पर, वो इसलिए आई है क्योंकि जो इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था कि पहले प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर जो होते हैं उनको ही डिविडेंड प्रोवाइड कराया जाता है, बाद में जो बचा हुआ होता है वो इक्विटी शेयर होल्डर्स को प्रोवाइड कराया जाता है। अब यहाँ पे क्या है, अगर कंपनी को लॉस हो रहा है, कंपनी को प्रॉफिट नहीं हो रहा है, तो उसमें जो रिस्क होता है, यानी कि अगर कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा तो डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराएगी अपने शेयर होल्डर्स को, तो वहाँ पे अगर कंपनी को प्रॉफिट नहीं हो रहा है तो वहाँ पे वो इक्विटी शेयर होल्डर्स को जो आपका डिविडेंड है वो क्या कर सकती है, डिले कर सकती है या फिर किसी ईयर में वो लैप्स भी कर सकती है। तो यहाँ पे जो इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं वो थोड़ा उनका जो होता है बिजनेस के मामले थोड़ा रिस्की मैटर होता है। As an equity share holder are not only entitled to voting rights, इनमें एक चीज क्या होती है, जो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स होते हैं उनको वोटिंग राइट नहीं होता है, लेकिन जो इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं उन्हें क्या होता है, इन्हें वोटिंग राइट होता है। But also have right to receive dividend, but the dividend issue from the profit of the company are not fixed.
जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो हमारे इक्विटी शेयर होल्डर होते हैं, उनका जो डिविडेंड कंपनी उनको प्रोवाइड कराती है, वो कराती है प्रॉफिट के अकॉर्डिंग, ठीक है। लेकिन जो उन्हें कितना डिविडेंड प्रोवाइड कराया जाएगा ये कंपनी के प्रॉफिट पे डिपेंड करता है, उनका अमाउंट फिक्स नहीं होता है, आर नॉट फिक्स्ड. दूसरी चीज क्या कि इक्विटी शेयर होल्डर्स को क्या होता है, वोटिंग राइट्स होता है, वोटिंग राइट तो होता ही होता है, उन्हें डिविडेंड भी मिलता है, डिविडेंड यानी कि लाभांश उन्हें भी मिलता है। बस अंतर कितना है कि जो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स होते हैं उनका फिक्स होता है, चाहे कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, कंपनी प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स को डिविडेंड प्रोवाइड कराएगी। जबकि जो इक्विटी शेयर्स होते हैं, इक्विटी शेयर होल्डर्स होते हैं, उन्हें अगर कंपनी को किसी ईयर प्रॉफिट नहीं होता है तो वो लैप्स भी कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया इक्विटी शेयर होल्डर और प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर। आगे है हमारा क्लासेस ऑफ प्रेफरेंशियल share कि जो प्रेफरेंशियल share है उसकी क्या क्या, देखिए डिविडेंड के अकॉर्डिंग भी टू टाइप के होते हैं हमारे preferential share. Participation in surplus profit के बेस पर भी दो टाइप के होते हैं। Convertibility यानी कि परिवर्तनशीलता के अकॉर्डिंग भी हमारे दो टाइप से होते हैं, और रिडीम्पशन यानी कि मोचन के आधार पर भी दो तरह के हमारे होते हैं प्रेफरेंशियल share. देखिए डिविडेंड के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो टू टाइप के होते हैं, क्यूमुलेटिव प्रेफरेंशियल share और non cumulative preferential share. Cumulative preferential share क्या होते हैं कि they have right to receive arrear of dividend. Arrear means बकाया। मान लीजिए कि एक किसी ईयर में कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ और कंपनी ने प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को जो है डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराया, ना इक्विटी शेयर होल्डर को कराया है। नेक्स्ट ईयर कंपनी को प्रॉफिट होता है और वो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को डिविडेंड प्रोवाइड कराती है, तो यहाँ पे जो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर है उनके पास राइट है कि जो लास्ट ईयर डिविडेंड प्रोवाइड नहीं कराया गया था प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को, वो उसकी भी डिमांड करें, यानी कि उन्हें राइट है कि जो प्रीवियस ईयर का एरियर्स ऑफ डिविडेंड है वो भी वो लें, यानी कि प्रीवियस ईयर का और दिस ईयर का दोनों ईयर का डिविडेंड लेने के बाद, यानी कि डिविडेंड प्रोवाइड कराने के बाद प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को बाद में जो बचेगा वो इक्विटी शेयर होल्डर को प्रोवाइड कराया जाएगा एज ए डिविडेंड। वहीं नॉन क्यूमुलेटिव प्रेफरेंशियल share जो होल्डर होते हैं उनको ये राइट नहीं होता है कि वो एरियर्स ऑफ डिविडेंड गेन करें। नेक्स्ट है हमारा पार्टिसिपेशन इन सरप्लस प्रॉफिट। जो पार्टिसिपेशन इन सरप्लस प्रॉफिट है, सरप्लस का मतलब रहता है अधिशेष लाभ, यानी कि जो अब बच गया है लाभ में से जो अब और बच गया है उसका क्या होना है, यानी कि इधर डिवाइड कर दिया, सॉरी इधर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, उधर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, अब जो बचा हुआ है बचे हुए का क्या करना है।
तो पार्टिसिपेशन प्रेफरेंशियल share में क्या होता है कि जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन होती है कंपनी की, उसमें ही ये प्रोवाइड कराया हुआ होता है कि जब कंपनी इक्विटी शेयर होल्डर को और प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर को डिविडेंड प्रोवाइड करा देती है, उसके बाद जो भी रिमेनिंग प्रॉफिट बचता है उस रिमेनिंग प्रॉफिट में भी जो प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर हैं उनको राइट होता है। किसमें, कब होता है उन्हें राइट? जब वो कौन से share उन्होंने लिए हुए हैं कंपनी के, पार्टिसिपेशन प्रेफरेंशियल share अगर उन्होंने लिए हुए हैं तो उन्हें क्या होगा, जो बाद में रिमेनिंग प्रॉफिट होगा उसमें से भी वो उसमें से भी अपना पार्ट ले सकते हैं। नेक्स्ट आता है non participation preferential share. Same वही है कि जो right participation preferential share holder को मिलता है, non participation preferential share holder को नहीं मिलता है। यानी कि अगर कोई प्रॉफिट बाद में मतलब रिमेनिंग प्रॉफिट अगर बचा हुआ है तो उसमें इनका अगर उन्होंने नॉन अगर आपने नॉन पार्टिसिपेशन प्रेफरेंशियल share लिए हुए हैं तो आपको ये राइट नहीं होगा कि आप जो भी बचा हुआ है उस प्रॉफिट को भी आप क्लेम कर सकें कि हाँ हमें इसमें से भी चाहिए। नेक्स्ट आपका आता है Convertibility. Convertibility का मीन्स क्या होता है? परिवर्तनशील, यानी कि जिसको परिवर्तित कर दिया गया हो। कन्वर्टेबल प्रेफरेंशियल share होते हैं इसमें और एक नॉन कन्वर्टेबल प्रेफरेंशियल share होते हैं। अब इसमें क्या होता है, those preferential share which have right to convert into equity share, यानी कि अगर आपने जो कन्वर्टेबल प्रेफरेंशियल share लिए हुए हैं तो आपके पास ये राइट हो जाता है कि आप अपने जो प्रेफरेंशियल share है उसको Equity Shares में कन्वर्ट कर सकते हैं आफ्टर अ फिक्स्ड पीरियड। जबकि जो हमारे non convertible preferential share holder होते हैं उनको ये राइट नहीं होता है, do not have the right to be converted into equity share. Next हमारा रिडेम्पशन, यानी कि मोचन के आधार पर। इसमें पहला हमारा आता है redeemable preferential share. Redeemable preferential share आपके क्या होते हैं, यानी कि जो आपके प्रेफरेंशियल share हैं वो एक स्पेसिफिक टाइम पर अगर आपने रिडीमेबल प्रेफरेंशियल share परचेज किए हुए हैं कंपनी के, तो एक स्पेसिफिक टाइम पर जो कि आपके share सर्टिफिकेट, यानी कि जब आप share किसी कंपनी के खरीदते हैं तो आपको एक share सर्टिफिकेट मिलता है, उस share सर्टिफिकेट में मेंशन होता है वो स्पेसिफिक टाइम। उस स्पेसिफिक टाइम के बाद आपका जो प्रेफरेंशियल share है वो वापस कंपनी के पास चले जाते हैं, यानी कि कंपनी क्या कर लेती है, उसको रिडीम कर लेती है।
नेक्स्ट आपका इरिडीमेबल प्रेफरेंशियल share. नॉर्मल सी बात है, इरिडीमेबल यानी कि इन जो जो अगर आपने इरिडीमेबल प्रेफरेंशियल share किसी कंपनी के लिए हुए हैं तो आपको ये राइट नहीं है कि आप जो है रिडीम, मतलब कंपनी जो है रिडीम कर ले आपके share को। यानी कि इसमें जब कंपनी का वाइंडिंग अप होता है तब company irredeemable preferential share holder की जो अमाउंट होता है उनको रिटर्न कर देती है। ये आपके कहलाते हैं irredeemable preferential share. And at last, thanks for watching. Please like, share and subscribe. Video पसंद आए तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।